फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? बढ़िया, एकदम बढ़िया रहना चाहिए हमारे प्यारे दोस्तों को। आज जो है मैं परमाणु द्रव्यमान का परिभाषा यानी कि परमाणु द्रव्यमान इकाई एक AMU और परमाणु द्रव्यमान इकाई हम लोग आखिरकार किसके अर्थ पर निकालते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहता हूं कि परमाणु द्रव्यमान इकाई हम लोग सबसे पहले हम लोग गणना किए थे, यानी कि हमारे पूर्वज क्या चीज़ पर गणना किए थे, तो याद रखिएगा मैं यहाँ पर लिखता हूँ, ठीक है। सबसे पहले हाइड्रोजन पर किया था, फिर कलांतर यानी कि बीच में ऑक्सीजन पर, अभी जो है कार्बन सी बारह पर हो रहा है, ठीक है। तो अभी सी बारह पर कार्बन पर हो रहा है परमाणु द्रव्यमान इकाई। ये टॉपिक है, सबसे पहले हाइड्रोजन पर हुआ था, उसके बाद ऑक्सीजन पर, उसके बाद कार्बन पर। लेकिन यहाँ पर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्या, परमाणु द्रव्यमान का परिभाषा। तो चलिए आज हम लोग फटाफट जानते हैं हम लोग बहुत ही आसान तरीका से परमाणु द्रव्यमान की परिभाषा। तो आप लोग को मैं समझा ही दिया हूँ कि अभी वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय पद्धति द्वारा सी बारह के अनुसार कार्बन बारह परमाणु के को मानक तत्व मान करके परमाणु द्रव्यमान निकाला जा रहा है। तो हम लोग इसका परिभाषा लिखेंगे, क्या लिखेंगे, वर्तमान में क्या लिखेंगे मेरे भाई, वर्तमान में क्या लिखेंगे, परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान की गणना, की गणना। मैं दो प्रकार से इसका परिभाषा लिखूंगा, ठीक है। दोनों में से जो आपको याद हो जाएगा वो याद कर लेना है। सी बारह को, कार्बन बारह को, सी बारह को मानक तत्व मानकर, मानक तत्व मानकर की जाती है, की जाती है। अब यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं इसको यहाँ से कि परमाणु द्रव्यमान को परमाणु द्रव्यमान इकाई पैमाना पर व्यक्त किया जाता है। याद रखिएगा क्या, परमाणु द्रव्यमान को क्या चीज पर, तो परमाणु द्रव्यमान इकाई, परमाणु द्रव्यमान, ठीक है, इकाई पैमाना पर, पैमाना पर, ठीक है, पैमाना पर व्यक्त किया जाता है, व्यक्त किया जाता है। तो इसलिए हम लोग इसको कहते हैं परमाणु द्रव्यमान इकाई को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। यहाँ ध्यान दीजिएगा मेरे भाई, कैसे लिख सकते हैं। सो आप लोग को मैं, मैं जो हूँ पूरा डिटेल बताऊंगा। एक ए एम यू, ठीक है, एटॉमिक मास यूनिट, परमाणु द्रव्यमान इकाई। देखिए परमाणु द्रव्यमान इकाई यहाँ लिखे तो परमाणु, तो यहाँ ए से हो गया एटॉमिक तो परमाणु, एम से हो गया मास तो द्रव्यमान, यू से हो गया यूनिट तो इकाई, ठीक है। तो बराबर कितना, तो सी बारह परमाणु, सी बारह परमाणु के, ठीक है, एक बटा बारहवें भाग का द्रव्यमान। आ इसका value दे दिया है आप लोगों को, कितना दे दिया है, ध्यान दीजिएगा, एकदम याद हो जाएगा। एक दशमलव छः छः आ जीरो तीन तीन आ गुने दस के पावर माइनस सत्ताईस और ये हो गया के जी, ठीक है। तो एक एम यू का मान कितना होता है, ये क्लास ट्वेल्थ में फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों में पूछा जाता है ये मान कि एक एम यू का मान कितना के जी होता है, तो एक दशमलव छः छः जीरो तीन तीन, एक दशमलव छः छः जीरो तीन तीन आ गुने दस के पावर माइनस सत्ताईस के जी, एकदम। अब इसका डिफिनेशन हम लोग या करके लिखेंगे, क्या करके, तो या करके, तो या करके इसका डेफिनेशन क्या हो जाएगा, सो ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर हम लोग या कर देते हैं, ठीक है। अब इसका देखिए एक और डेफिनेशन मैं लिखने जा रहा हूँ, बहुत आसान है। क्या लिखेंगे, लिखेंगे हम लोग आधुनिक परिभाषा के अनु-, अनुसार होगा अभी, अभी जो मैं लिखूंगा सो, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, हम लोग यहाँ लिखेंगे किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है, परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है, वह संख्या है जो, जो यह दर्शाता है, जो यह दर्शाता है कि, यह दर्शाता है कि, कि उसके, उसके मतलब किसके, तो तत्व के, उसके मतलब किसके, तो तत्व के, उसके तत्व के, उसके मतलब तत्व के एक परमाणु का, एक परमाणु का औसत द्रव्यमान, औसत द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान जो है सी बारह परमाणु के, सी बारह परमाणु के एक बटा बारहवें, एक बटा बारहवें भाग से कितना गुना भारी है, भाग से, ठीक है, कितना गुना भारी है। तो हमारे प्यारे दोस्त, आप लोग को या तो ऊपर वाला डेफिनेशन याद रखें या नीचे वाला। तो कोई तत्व है, मान लीजिए कि हाइड्रोजन तत्व ले लिए, तो उस वह जो है तत्व का द्रव्यमान वह संख्या होगा जो यह दर्शाएगा कि वही तत्व यानी कि हाइड्रोजन परमाणु के औसत द्रव्यमान से सी बारह परमाणु के एक बटे बारहवें भाग से कितना गुना भारी है। तो इसका एक फार्मूला मैं लिखने जा रहा हूं मेरे भाई, इस फार्मूला को आप लोग जरूर से जरूर याद कर लेंगे क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है मेरे भाई। तो ये फार्मूला हो जाएगा आप लोगों को, क्या हो जाएगा, हो जाएगा किसी, किसी तत्व का, किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान बराबर, किसी तत्व का परमाणु द्रव्यमान बराबर। अब हम लोग लिखेंगे यहाँ पर ऊपर में तत्व के एक परमाणु का द्रव्यमान, क्या लिखेंगे, तत्व के एक परमाणु का क्या लिखेंगे, द्रव्यमान। अब बटा में लिखेंगे, क्या लिखेंगे, कार्बन के, ठीक है, एक, एक परमाणु, कार्बन के कितने परमाणु, तो एक परमाणु के द्रव्यमान का कैमा भाग, तो बारहवा भाग, ठीक है, बारहवा भाग। तो हमारे प्यारे दोस्त, आप लोगों को मैं फिर इसको एक बार समझा देता हूँ अच्छा से, बढ़िया से समझ में आ जाएगा आप लोगों को। क्या कर रहा है कि किसी तत्व के परमाणु द्रव्यमान वह संख्या है जो यह दर्शाता है या यह इंगित करता है कि उसके एक परमाणु के औसत द्रव्यमान जो है सी बारह परमाणु के एक बटा बारहवें भाग से कितना गुना भारी है। तो आणविक द्रव्यमान भी आप लोग लिखिएगा, तो आणविक द्रव्यमान में क्या हो जाएगा कि किसी अणु का, देखिए आणविक द्रव्यमान की परिभाषा, किसी अणु का, सॉरी, किस, हाँ, किसी यौगिक का अणु द्रव्यमान वह संख्या है जो यह दर्शाता है कि उसके एक अणु में, यहाँ परमाणु के जब अणु हो जाएगा, अणु का औसत द्रव्यमान सी बारह परमाणु के एक बटा बारहवें भाग से कितना गुना भारी है। तो जहाँ जहाँ पर परमाणु है वहाँ वहाँ पर अणु हो जाएगा, जहाँ पर तत्व है वहाँ पर यौगिक हो जाएगा। तो हमारे प्यारे दोस्त, हमें आशा है कि आप लोगों को ये पूरा समझ में आ गया होगा और अच्छा भी लगा हो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, आप लोग अपना कॉपी में नोट डाउन कर लेंगे, क्योंकि यहाँ से आप लोगों को हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है परीक्षा में। तो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो एक एक लाइक करते रहे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपने फ़ायदे के लिए SUBSCRIBE और बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, आप लोग आप लोगों को इतना ही पर बेस्ट ऑफ लक। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो के साथ। इतना ही पर जय हिंद, जय भारत।